और आज की वीडियो में एक ऐसा प्रीव्यू को एक्सप्लेन करने वाला हूं जिसके बाद जो एपिसोड्स आने वाले वो सभी के सभी बहुत ज्यादा खतरनाक होने वाले हैं। और इस वीडियो के अंदर मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं एपिसोड 52 के प्रीव्यू को, जो कि काफी ज्यादा खतरनाक है। तो जैसे कि आपने लास्ट एपिसोड में देखा था कि क्वीन मेडुसा की पड़ चुकी थी डांट जियान से, और फिर जियान ने अपनी स्पीड को कर दिया था काफी ज्यादा फास्ट। इस वजह से जियान पहुंच जाता है जीमा एम्पायर के बॉर्डर पे। तो ये प्रीव्यू भी जेन्यू पास से स्टार्ट होता है, जहां पर हमें गवर्नर मैंसन दिखाया जाता है। उसकी बैटल एरिना के अंदर दो ग्रुप एक दूसरे के सामने खड़े हुए होते हैं और एक दूसरे के ऊपर अटैक कर रहे होते हैं। और जहाँ पे हमें प्रीव्यू के अंदर दिखाया जाता है जो मोटाई होती है वो अपनी पावर से कुछ वॉरियर को पीछे ढकेल देती है। और अगर आप लोगों ने नोवेल की वीडियो नहीं देखी तो आप मोटाई के बारे में ज्यादा नहीं जानते होगे, क्योंकि इन 15 चैप्टर को उन लोगों ने 1 मिनट के अंदर ही एक्सप्लेन कर दिया था अपने एपिसोड्स में। पर मैं आपको बता देता हूँ, मोटाई वही बंदा है जिसने जियान को यहाँ से भागने में मदद की थी। और वहीं पे मोटाई के सामने मैंगलिंग खड़ा होता है, जो कि मिस्टी क्लाउड सेक्ट का एक वॉरियर था, जहाँ पर मोटाई मैंगलिंग से बोल रहे होते हैं, तुम्हारी इतनी ज्यादा हिम्मत कैसे हुई अपने कमांडर के ऊपर हमला करने की, भले ही हम लोग तुमसे काफी ज्यादा कमजोर है, पर मुझे तुम्हारे धोखे के बारे में पता चल चुका था। इस वजह से मैंने पहले ही जीमा एम्पायर की इंफीरियर फैमिली को बता दी तुम्हारे धोखे के बारे में, वो बहुत ही जल्दी हमारे लिए मदद लेके आते होंगे। तभी मैंगली हंसते हुए आगे आता है और बोलता है, अरे कौन से बंदे और कहाँ कौन जा रहा है, क्या तुम्हें लगता है कि मुझे तुम्हारा बैकअप प्लान को पता नहीं होगा, इसलिए मैंने तुम्हारे फालतू से जो वॉरियर थे उनको मार डाला है, इसलिए तुम्हारे प्लान की माँ की आंख हो चुकी है ऑलरेडी, और अब तुम्हारी कोई औकात नहीं हम लोगों से सामना करने की, क्योंकि हम लोग काफी ज्यादा पावरफुल तुम लोगों से, इसलिए तुम लोग हथियार डाल दो और मेरे अंडर काम करो और मुझे अपना कमांडर बना दो। और इसके बाद यहाँ पे बहुत कुछ होता है, वो सब आपको देखने को मिलेगा मेरी नोवेल की वीडियो के अंदर। और यहाँ पे जो माहौल होता है वो काफी ज्यादा बिगड़ जाता है, इस वजह से मैंगली मोटाई के ऊपर हमला करने के लिए जा रहा होता है। तभी एक आसमान से आवाज आती है, 3 साल के लिए जीमा एम्पायर को अकेला क्या छोड़ दिया, इस मिस्टी क्लाउड सेक्ट ने तो आतंक रख दिया, लगता है खूसट बुड्ढे यूनसेन को थोड़ा सा सबक सिखाना पड़ेगा। ये सुन के मैंगली हो जाता है एकदम से बावला, और वो अपने वॉरियर को मारने के लिए यहाँ भेजने लगता। तभी आसमान से आते कुछ पावरफुल लोग और उनकी आती चारों तरफ धूली धूल फैल जाती है, और वो कोई और नहीं हमारे हीरो हीरोइन और उसके दोस्त। उसे देख के मैंगलिंग की फटके चार हो जाती है, क्योंकि वो सभी के सभी वॉरियर मैंगलिंग से काफी ज्यादा पावरफुल थे। इसके बाद जो प्रीव्यू का सीन होता है वो पूरी तरीके से कट हो जाता है, पर मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ क्या होता है बीच में। जहाँ पे मैंगली अपने वॉरियर से उन लोगों को मारने के लिए आगे भेजता है, पर तभी कुछ होता है, उसके जो वॉरियर होते हैं वो खड़े खड़े मर जाते हैं। तो मैंगलिंग की बाहर एक खड़ी हुई सेना होती है, उनसे बोलता है कि मारो भाई कोई तो मारो, पर तभी वो तीनों लीडर आके उन सभी को मार डालते हैं। इससे उसका भी काम खत्म। इस वजह से वहाँ पे मैंगलिंग और एक मिस्टी क्लाउड का एल्डर जो कि डाओवेंग के 3 स्टार पर होता है और उसका नाम यूनफैन होता है, इसलिए वो डिसाइड करते हैं यहाँ से भागकर यूनफैन को जियान के बारे में सब कुछ बताने का, और वो वहां से भागने लगता है। तभी जियान अपनी तुइकी को बाहर निकाल लेता है और अपनी स्पिरिचुअल पावर की मदद से वहीं पे उसको रोक देता है और फिर उसकी देता है अच्छी खासी पिटाई। और यहीं पे जो मैंगलिंग होता है वो अपने विंग्स निकालता है और वहां से भागने की सोचता है। ये देखिए जियान एक स्माइल देता है और बोलता है कि मैंगलिंग साले तूने मेरे को बहुत परेशान किया था जब मैं जीमा एम्पायर छोड़ के जाने वाला था। तो जियान बोलता है कि मैं तो तुझसे बच के भाग गया, पर तू मेरे हाथों से बच के यहाँ से नहीं भाग पाएगा। और फिर जियान अपने 3000 लाइटनिंग मूवमेंट की स्पीड को बाहर निकालता है और मिंगलिंग के सामने आ जाता है और बोलता है भैया कहाँ, लात तो खा लो पहले। और फिर जियान उसको एक करारी सी लात जड़ देता है, जिस वजह से जो मैंगलिंग होता है सीधा जमीन पे आके गिरता है और जियान की एक ही लात में उसकी हड्डियों का चूरमा बन जाता है। और फिर जियान को धमकाने की कोशिश करता है और बोलता है कि अगर यूनसेन को पता चल गया तुम्हारे बारे में और तुमने मेरे साथ ऐसा किया है तो तुम्हें और तुम्हारी फैमिली को सभी को मार डालेंगे। तो जियान बोलता है कि ज्यादा टाइम तक तेरा मिस्टिक क्लाउड और यूनसेन नहीं बचने वाले, क्योंकि जियान अब वापस आ चुका है और उसे हर चीज का बदला लिया जाएगा जो उसने मेरे साथ किया और मेरी फैमिली के साथ किया है, और उसकी शुरुआत तुझसे होती है। और फिर जियान अपनी ग्लेज फ्लेम को बाहर निकालता है, जो जियान की नई फ्लेम है उसे ग्लेज फ्लेम बोलते हैं। और फिर जियान एक क्लस्टर बनाता है और मैंगलिंग के ऊपर हमला कर देता है उस फ्लेम से, और जैसे मैंगलिंग के अंदर फ्लेम का क्लस्टर लगता है मैंगलिंग जल के राख हो जाता है। ये देखिए जो मोटाई होता है उसके कान नाक फटे रह जाते हैं, क्योंकि जब जियान यहाँ से गया था वो दादा उसी की लेवल पे था, अब वो डाउइंग लेवल के वॉरियर को एक मामूली से अटैक में मार डाला उसने। और इसी के साथ ये प्रीव्यू यहीं पे खत्म हो जाता है। पर जो नोवेल की वीडियो आने वाली है इस एपिसोड की वो काफी ज्यादा खतरनाक होने वाली है, क्योंकि प्रीव्यू के एक्सप्लेनेशन में हम लोगों ने उसी बात को डिस्कस किया जो कि प्रीव्यू के सीन के अंदर दिखाया गया, पर नोवेल की वीडियो के अंदर हम लोग एकदम डिटेल में एक्सप्लेन करने वाले हैं और जिसमें आपको डेफिनेटली काफी ज्यादा मजा आने वाले है। और आगे की जो एपिसोड आने वाले वो भी बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाले हैं, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड के अंदर जो सीन दिखाए गए वो बहुत ही ज्यादा कूल थे यार, रोंगटे खड़े हो गए उनको देखकर, जहां पर वो आसमान से गिरते हुए वॉरियर और आइस एम्परर का स्वैग और आइस एम्परर को कैद करने वाला सीन, और सबसे ज्यादा कूल लगने वाला सीन था वो था जियान का ग्रेफिन के सामने बैठा हुआ, एकदम कूल और बैडलेस लग रहा होता है। देखिए एकदम मजा आ गया था। इसलिए जो आगे के एपिसोड होने वाले वो बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाले, इसलिए BTTH की वीडियो देखना मेरे चैनल पे ना भूलें, क्योंकि यहाँ पे हर चीज मिलती है। और फिलहाल के लिए वीडियो यहीं पे खत्म होती। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को दबा के लाइक करिए, क्योंकि जितने ज्यादा लाइक उतनी बड़ी वीडियो नोवेल वाली। और कमेंट बताना कि आप लोग कितने ज्यादा एक्साइटेड हो बैटल थ्रू the के आगे के एपिसोड्स के लिए, और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।